अंदर एक मंदिर भी है सामने आपको नजर आ जाएगा सायद हुमारे बाल जवरू की तरह हो गए अभी है लो दोस्तों वेलकॉम बैक टो मैं लिए वीडियो आज हम जा रहा है मुंदियाड गाउं जहां पर एक मेला लगने वाला है तो वहीं पर आज हम जा रहे हैं आपको भी वहां पर एक्स्प्रोर करेंगे उस जगह को आपको दिखाएंगे पर कैसी जगह है और कैसा मेला किताएंगे फिलाल अभी में जिस जगहां पर हूं वहां से करीबं 15 से 20 किलोमीटर दूर हैं और हम जाने वाले तीन जने बाइक पर तो क्या को सीन रहता है वह आपको बताऊंगा और फिलाल हूं मैं अपने गाहों के अंदर तो भाई यहां पर कहीं सारे मेले लगते रहें हैं मंद्यार गाहों के अंदर तो वहां पर चलते हैं फिलाल हमारे साथ दो दिन हो रहे हैं साथ हमारा एक भाई है और एक फ्रेंड तो उन्हें भी लेते हैं और चलते हैं तो तिनो निकल रहे हैं अभी तो जहां पर मेला लगने वाला है वो जगत इखाएंगे और जो जुले हैं वो भी आ गया है फिलाल हमारे काम के सब्सक्राइब जोड़ना पड़ता तो वो भी काम चालू हो गया है देखिए वो रहा सामने अब आपके वहां पर इस जुले क आपको क्या कहते हैं वो बताइए नजर तो साइधी आएगा आपको वो नहीं दिखा चलते हैं बाई क्या कुछ सीन रहता है आगे का वह आपको दिखाते हैं और मेले का सीन मारे को दोस्तों अभी हम आये हैं अपने गाउं जो कि वीर तेजा जी की जन्मस्तली है खर्णाद तो उससे करीब बने 4-5 किलो मेटर दू जो है वीर तेजा जी की खेत हैं तो यहीं पर अभी मैं रुका हूं मैंने सोचा क्यों आपको भी बता दें तो यह वो जगह वीर तेजा जो कि खर्णाड उनकी जन्मस्तली है तो यहीं पर है उनके खेत तो जो सामने आपको यह नजर आ रहा है यही है उनका खेत जो कि खुद वो बोया करते थे अपने समय में तो यहीं वो जगह है मैंने सुचा क्यों आपको भी बता दें अभी हम जा रहे हैं आगे मुंद्या अभी हम मुंद्यार गाओं में पहुंच चुके हैं और यहां पर देखियों पूलिस भी लगे हुई हैं मैं लगे इसाप से मंदिर के पहुंच गये हैं जहाँ पर कल मेला लगने वाला है आज हम साम को आया हैं क्योंकि भी नहीं मेला का यह देखिये यह सीन जो कि यह सारे जुले आज रात में फिक्स हो जाएंगे और कल मेला है यहां पर अभी दुगाने लग रही है तो दोस्तों मंदिर पीछे वाला नहीं था आगे है और और पी आगे जाना होगा और मेले का नजर आप हमारे पीछे देखा होगे अभी शुरुवात हैं और मेला मेला कर लगने वाला है अभी साम के लगबाद पांस बजने वाले हैं अब आया है हुमारे बाल जवरु की तरह हो गए अभी दाइशा आप यहां पर लड़ाई हो गई है मिल आपको बाद में तो दोस्तों यही है मंदिर तोंच गए हैं अभी कि अब मंदिर में चलते हैं यह मंदिर अभी काम चल रहा है पहले पूरा नहीं था जब मैं आया था यह मंदिर यहां का कि यह मंदिर चलते हैं अंदर और अंदर से कुछ सीन आपको दिखा दूंगा यहां करूर मंदिर यहां करूर मंदिर इस तरह पूर है गनेर जी के वहन मुस्तप यहां पर देख वाओं कि काम चल रहा है अभी यहां से पहले पूरा नहीं हुआ करता था जिसे गिरा दिया गया हैं यहां पर पैंटिंग्स भी आपको देखने को मिल जाएकि देखिए कलर फेट होने के बाद यहां पर हैं कुछ पैंटिंग्स और इने जोड़ा गया हैं अंदर एक मंदिर भी हैं सामने आपको नजर आ जाएगा सायद देखिए जूम करके आपको दिखा देता हूं साही से यह देखिए रेड रेड आपको नजर आ रहा होगा यहां पर एक मूरती हैं उसी के साथ यहां पर अभी बन रहे हैं यह और यह है यहां को मंदिर अभी हम जा रहे हैं जोते हमने इस सेट में कोल दिया थे बाकिरास्ता बंद किया हुआ है अब आ रहे हैं लगवग मेकप का आ रहा हूं और अब यह मंदिर से बाहर आ रहे हैं कोल पर लगव है चलते बाहर और काफी अच्छा सीन हो यहां का भी बाइक हमने यहीं पर छोड़ी थी वह भी अब अंदर जाके इसा है इन्होंने बाहर ही खोले चपल ही है बाहर ही है और यह ऐसा कुछ सीन है यहां का दुकाने लगी हुई है और ऐसा माहूल है और कल सामकु जो है यहां से एक दोड़ निगलेगी जो की हमारे गाहों पर लोग भी आपको बना के बता दूंगा कि इस तरह का जो है यहां पर एक दोड़ होती है वह भी आपको दिखा देंगे फिलाल निगलते हैं चले अब अब ही निगल रहे हैं आपको सपने गाउं की तरफ चलो पी देलते हम आगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हम जो है जाकर आए थे एक छोटी सी ट्रिप पर मैंने सोचे क्यों आज एक छोटा सा व्लोग बना लिया जाए यहां पर मेला अभी लगा नहीं है बस में जो मुख्य मेला है वो कल है तो उसके बारे म आएंगे उन में जो है आपको पूरा मेला देखने को मिलेगा एक हमारे गाउं के अंदर ही एक मेला है और जो नेक्स्ट व्लोग ही है हमारा तो वह भी आपको दिखा दूँगा जैहिन जैह बारत मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया से व्लोग के साथ एक नए मेले की ट्रिप झाल के साथ?